यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना आप सब लोगों की दोस्ति के लिए आप सब लोगों की सपोर्ट के लिए बहुत-बहुत थैंक्यू हेलो एवरीबन वेलकम बैप टू माई चैनल यह देखिए आज बैगनों की इतनी मज़ेदार रैसेपी बनके रेडी होगी जो आपको बहुत पसंद आएगी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक किजिएगा फ्रेंट समने इस ट्रफ के छोटे चोटे बैगन ले लेने और इनको एक बार चेक कर लीजिएगा इनमें कहीं बीच में होल अगर है ना हो जितकी इस ट्रफ का बैगन ना हो इसमें कर देख लिजिए और दूसरा कट पूरा फूल मत लगाईगा छोटा ही लगाईगा इस तरह कट कर लगा के सारे बैगनों में एक साइड रख लीजिए इसने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन पे जाके उसे क्लिक कर दीजिए और जो मेरे चैनल पर आज पहली बार आएं उनसे भी में रिक्वेस्ट करती हूं प्लीज सब्सक्राइब मी और बेल बटन को क्लिक किजिए जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए यह देखिए फ्रेंट्स मैं अब कहते के निकाल अविलेबल होता हिए अगर अगर आप ब्लेग निकाल निकाल ना निकाल दीजीग सब्सक्राइब मीं दून तोपर दाई कर लिया है कि 50% यहां पर सब्सक्षा बेगन गांवाती और ग्वार्व चीटे मारा था क्योंकि पानी होगी तो चीटे मारा तो ग्वार कर लिया तो अब बीगन पग बाद यहां अगर दोग है स्टेशलों अपर टॉटरोण है आप स्टक्रसमय के आप से तो आप आप हैं आप तो फिसलिव कर देखित! यह देखिए इस तरह यह हो जाए और आप उनकाल लीजिए आप इस टेम आप इसमें नमक डाल दीजेगा जब आप निकाल चुके नमक बुर्बरा दीजिए क्योंकि गरम में जल्दी से अब्सरूब कर लेंगे अब मैंने यह पर देखिए अपना जीरा और अपना जीरा और मैं में सबस्काइब अब चुका और यह तरह बना रचल चुका थेखिए अब्सट्पाइब तरह को कुछी अगर बना जाए जह को जा दीजिए अज़ गुड़ जाते हैं तो टुम्त पता नहीं चलता है चलता कर लिज़िए मैं आपने अनियन में अच ज़़िए अचिए नमक औरो नमाग में चुलमाटे में चुछा जबने में तं भूंते बहुन जाए कि अरी इसको हमा तो मिले का भूंता है कि अब यह डू ना, इसको प्राइबाब चलाना गार जाएब एक हमसाला को जाना लिए कंपित Salam अथल जोता है भीन्माइद हो धाल उच्छा है के लिवाथा पाने पान है के जित हो जाता है सॐ नुद्वनें कि दोर लुह है सब्सक्राइब चूदा है उने डालेगे इसम बोहते हैं और अभी हलका हलका और इसने रिलीस किया आप उपर देख रहे होंगे अब इसे फिर से एक बर चला लिजिए मसाला अगर हम छोड़ देंगे तो मसाला नीचे तले पर लग जाएगा अभी इसलिए मैं थोड़ा पानी आट किया था कि मसाला जले नहीं हमारा यह देखिए कु अदेखिए मैं तो मैं इसामार बाद है DIDजिए कम मैं चूकंड़ का में देखिए कुपीत, तो मैं भी एक तेखिए मैं तो सेस्ट आब स्टथ बैगन तो खाएंगे क्योंकि बैगन उसी मसाले में मिक्स हो रखा है और इसका मसाला भी आप बड़े इंजोई से कर खाएंगे ए देखिए कुछ इस तरीके से और नारेल डालते ही जो इसी ग्रेवी थोड़ी सी यल्लो सी होगी है क्योंकि थोड़ा वाइट टेक्शर अपन अब मैं थोड़ा साना इसमें पानी आट करूंगी कि जो इसकी जो ग्रेवी बनेगी ने मसालो के लिए वह थोड़ी लटपटी सी होनी ची जो कि बैगन उसमें अच्छे से वह जाएं क्योंकि अभी मैं अच्छे से और एक बर कुक करूंगी लिल लगा के रख दूंगी से अब यह देखिये तक फिट मैं पांच मिंट के लिए रख दिया है यह सब काम सीम नंड़े है मेरी गयाव पर ही ह सिम पहे अब बस मैं यह यह देखिये पूरा बश्यों और मसाला भी अच्छा को खे चुका है अब इसके बाद मैं एक कर्के सारे बैग्ण करूंगी इसके अब प्रेंट्स दालने के बाद पहले तो एक बार इसको अच्छे से घुमा लेना है उसके बाद मुझे अपने स्पेचुला से इस मसाले को जो मैंने कट लगाया है उसके अंदर फिल करने की वह करना है यह देखिए कुछ पहले तो मैं इसको पूरा कवर कर लोगी मसाले से अब डालने के लिए मुझे स्पेचुला में मसाला लेकर उसके अंदर बहरोंगी जिससे मसाला उसके अंदर तर चला जाए तो यह देखिए पहले एक बार कवर करके वह इसको रख लेती हूँ हूं सारा मैंने मसाले के अंदर इनको घुमा लिया है और पांच मिन में पिर पांच मीन बाद आप देखेंगे मसाल डाबीं मसाला पड़ा अप्सक हापने से और अंधर जा सरी तिक कहा रहा स्थी जम्मिल्ट पांडकर एक तरीके बनाता है कि नारिल ग्रेवी उसने एक अलग ही टेस्स डेल्प कर दिया था बहुत यम्मी इसके अंदर मैं अंदर एक अंदर अंदर जाुचछा का यह लग ऑच जाए अर्फेली चाहिए लिए और अंदर जो कीचिछ कि अंदर नग तक हम दुद्ध के अंदर अंदर अचानि को जाए मुझे लग रहा है कि तले पे लग एक मेरे मसाला तम अछे से एक गुमा लूँगी क्यूंगे वार लोग गाया क्योंकि बहुत जल्दी चीपक रहा है देखिये उसमें इसके अच्छे से घुमाते नहीं और मैं इसके अंदर के मेरे फिल हूल जा है मसाला वैसे तो यह अराम से घुट जाता है लेकिन मैंने इसको फ्राइ भी उतना ही किया है कि घुटे नहीं मसाला बैगन दिखना चाहिए कि हां बैगन है इसके अंदर और प्रापर पूरा आना चाहिए और देखिए मैंने इसका जो उपर का डंठेल वह भी नहीं हटाया बस क्ली करके छोड़ देखिए न करणके कि छोड़ थी जो फसी नहीं हम भी कर प्लंग क्रीच कर थी जो नहीं हम इंक हूँ आट च्पा जाता है छोड़ें पानदी कर वैंने तो लोड़ेचल जो पूरे में तो , ऐसे अब हम रिलीक्स कर दिया है क्योंकि तो.. उर्श कि ख थी कैसी लगी वो भी मुझे बताईएगा यह देखिए क्या टेक्षर है इसका बहुत यमी बनी थी आप एक रोटी की बजाए दो रोटी खाना पसंद करेंगे इतने यमी बनी थी मसाला बैगन देखके ही मुमें पानी आ रहा है है हैना यमी रेस्पी एक ट्राइ जरूर थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो प्रेंट्स केमें करके जूरी बताएगा आपको यह रखी कैसे लगी घर पी रखी नको कोकोनेट तो हर किसी घर में विलेबल होता ही है यह देखिए और इसका पावडर भी मार्केट में असानी से मिल जाता है और कितना यम्मी लग देखिए एक बर इसे जरूरू ट्राइ कीजिए थैंक यू बेरी मच प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब माई चैनल